वेलकम इने के स्टड़ी में हुए गया दो और इस वीडियो में हम देखना वाले हैं क्लास 9 चेप्टर नंबर 5 के एक्जामपल नंबर 2 का सोल्यूशन और इससे पहले की वीडियो के लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे और अगर आप साइन्स की वीडियो देखना चाते हैं तो आप विजिट कर सकते हैं साइन्स के स्टड़ी 1024 पे आप देखो जो एक्जामपल नंबर 2 है इसमें हमसे बोला गया है प्रूव देट एन इक्विलेट्रियल ट्रेंगल can be constructed on any given line segment मतलब कि हमें ये प्रूव करना है कि हम किसी भी given line segment में चाया उस segment का length कितना भी हो उस पे एक इक्विलेट्रियल ट्रेंगल ड्रो कर सकते हैं तो इसको हम कैसे करेंगे देखो सबसे पहली बात हमें लिखना होता है हमें given क्या है क्या given है कोई एक line segment तो मैंने उस line segment का नाम दे दिया है AB तो मैंने आपर लिखा है हमें given है a line segment of any length let's AB is that line segment उसके बाद हमें लिखना होता है हमें prove क्या करना है तो मैंने to prove में लिखा है हमें एक इक्विलेट्रियल ट्रेंगल बना के दिखाना है जो कि इस line segment बे बन सकता है तो मैंने आपर लिखा to prove an equivalent triangle can be constructed on this line segment ठीक तो देखो सबसे पहले यहाँ पर हमें करना क्या है हमें कोई एक line segment बना लेना है ठीक किसी भी length का आप line segment बना सकते हो तो मैंने क्या किया यहाँ पर एक line segment बनाया किसी भी length का बना सकते हो ठीक है जाज़े इसमें बोला गया तो मैंने यहाँ पर एक line segment बनाया अब मैंने क्या बोला था कि इस line segment का मैं नाम दूँगा A B ठीक तो इस line segment को बोल देते हैं A B अब हमें यह दिखाना है कि यहाँ पर एक equivalent rectangle बन सकता है तो इसके लिए हम क्या करेंगे हम construction करेंगे construction में क्या करना होगा हमें एक बार हम A को center मानेंगे और radius लेंगे A B के बराबर ठीक है center किसको मानना है A को और A B जितनी length का radius से एक arc draw कर देनी है ठीक है या फिर B A बोलो एक ही बात है तो यहाँ से हम फिर से A B या B A के बराबर radius लेंगे और फिर एक arc draw करेंगे ठीक ये दोनों arc जो है वो जहाँ पर एक दूसरे को cut करती है इसको हम बोल देंगे point C अब इसके बाद हम क्या करेंगे A को C से जोइन कर देंगे और B को C से जोइन कर देंगे और जो construction हमने करी है वो हमें लिखनी भी होती है तो मैं वो लिख के लिखा देता हूँ तो यहाँ पर मैंने construction में लिखा है पहले step में हमने क्या किया था A को एक center माना था और A B को radius और एक arc ड्रो करें थी तो मैंने अपर लिखा taking A as center and A B as radius draw an arc तूसरे step में हमने क्या क्या था B को center माना था और B A को radius और एक arc लगाई थी तो मैंने अपर लिखा taking B as center and B A as radius draw another arc और फिर इन दोनों arc ने इस point पर काटा उसको मैंने क्या बोला है C तो मैंने अपर लिखा है both arcs intersects at C ठीक इतना हो गया अब देखो यहाँ पर मैं कह सकता हूँ कि जो A B है ठीक A B ये किसके बराबर है ये बराबर है AC के ठीक है जो A B है ये length ये AC के बराबर है क्यों क्योंकि आपने यहाँ से एक arc लगाई ठीक तो ये भी radius हुई और ये भी radius हुई क्योंकि भाई ये arc है और ये center है center से arc को join करोगे तो आपको radius ही तो मिलेगी ठीक है जैसे गर पूरा circle आप बनाते तब आपको जाता है जाता है जाता ठीक और इसी तरह से मैं कह सकता हूँ कि फिर से अब यहाँ पर जो radius है second वाले में इस arc के लिए जो हमने ये arc बनाई है इसमे radius BA है BA बोलो या AB बोलो एकी बात है तो फिर से मैं कह सकता हूँ कि जो AB है वो बराबर है 20 के और reason क्या है Radiai of same arc ठीक Radiai of same arc ठीक है AB और AC इस वाली arc की सेम radiai है और फिर से यहाँ पर AB और BC इस वाली arc की सेम के radiai है ठीक तो यहाँ से equation ये 1 हो गई और ये equation 2 हो गई अब देखों यहाँ पर AB जो है वो AC के बराबर है और यही AB BC के भी बराबर है तो मतलब तीनों आपस में बराबर होगे तो यहाँ से मैं कह सकता हूँ from equation 1 and 2 equation 1 and 2 से जो AB है वो बराबर है BC के और ये बराबर है AC के तीनों आपस में बराबर है तो इसका मतलब क्या हो जाएगा जो triangle A, B, C है वो एक equilateral triangle है is an equilateral triangle और यही हमें proof करना था तो अमीद आपको इस होन में आया होगा thanks for watching, मिलते हैं जल्दी अगले वीडियो में